A very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। कल बिहार में बीपीएससी टीचर रिक्रूटमेंट के रिजल्ट को लेकर जो लगातार अपडेट हमने आपको दिए हैं, उस बीच में एक और अपडेट आ चुका था। जी हां, मैं बात कर रहा हूं उनहत्तरवीं बीपीएससी इंटीग्रेटेड एग्जाम को लेकर। इस एग्जाम का ऑलरेडी आंसर की दिया जा चुका था ऑफिशियल, लेकिन ये एक प्रोविजनल सेकंड यानी कि दूसरा आपका जो है सेकंड प्रोविजनल आंसर की है। अब यहाँ पे ये क्यों दिया गया है इसके बारे में हम आपको बताएंगे, और इसके लिए अगर इसमें भी आपको लगता है कि हाँ इसमें भी प्रश्नों के उत्तर गलत है तो आप फिर आपत्ति कर सकते हैं, लेकिन अब यहाँ पे कितना फीस चार्ज आपसे लिया जाएगा ये बताएंगे, और कब तक आप आपत्ति कर सकते हैं। अगर आपत्ति करते हैं तो उसके बाद का क्या प्रोसेस होगा ये भी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो प्लीज वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि उनहत्तरवीं बीपीएससी का एग्जाम जितने छात्रों ने दिया है उनको अभी भी क्वेश्चन में डाउट है, तो ये वीडियो जरूर देखिएगा। चलिए सीधे लिए चलते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक थोड़ी सी जानकारी देना चाहूंगा। कल के जितने भी वीडियोस हैं वो उन वीडियोस को जाके आप कल जरूर देख लीजिएगा एक झलक। जो भी आपके डाउट हैं आपके बीपीएससी टीआरई एग्जाम को लेकर, इन चार से आठ वीडियो में हमने वो सारा डिटेल अपडेट किया है, तो प्लीज इस वीडियो को जरूर देखिएगा और शेयर कर दीजिएगा। और देखिए बहुत सारे छात्र पूछ रहे थे कि सर जैसा कि आपने बताया था कि जो है नाइन टू टेंथ के लिए जो आपका आ, डेट शेड्यूल किया गया है 18 अक्टूबर और 19 अक्टूबर, तो सर इसका तो रिजल्ट दिया नहीं गया है। सीधी सी बात है, जब रिजल्ट ही नहीं आया है तो आप लोगों का यहाँ पर कैसे होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या फिर जो आप लोगों का योगदान कैसे लिया जाएगा। तो देखिए एक दिन एक्स्ट्रा टाइम रखा गया है, नीचे आइएगा जरा यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए 23 अक्टूबर को जो है ये अपडेट दिया गया है और 22 अक्टूबर को, ठीक है, कि जो भी कक्षा प्राथमिक से एक से पांच का होगा, वैसे होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो इनका भी डेट एक्सटेंड किया जाएगा, है ना। ये उच्च माध्यमिक कक्षा 9 से 12, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, है ना, 9 से 12 और यहाँ भी 9 से 12 का जो लोग बचे हुए रहेंगे उनका यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या योगदान कराया जाएगा। तो अगर ये दो डेट में नहीं भी होता है तो डेट अभी सफिशियंट है, इकतीस अक्टूबर तक ये सारी चीजें जाएंगी। तो इसलिए ये जवाब मैंने यहाँ पे सोचा कि आप लोगों को दे दूं, क्योंकि आप छात्र परेशान हो रहे होंगे आज, क्योंकि आज अठारह तारीख है और देखिए आज रिजल्ट आ जाता है अगर तो तो ठीक है, आप लोगों को जाना पड़ेगा अपने अपने जिला में ही, ठीक है। नहीं आता है तो आपको जो है एक्स्ट्रा डेट मिलेगा, इसका चिंता आप लोग बिल्कुल मत कीजिएगा। लेकिन रिजल्ट आने के बाद ही आपको योगदान करना है या फिर आपकी ज्वाइनिंग की प्रोसेस या यहाँ पे काउंसलिंग का प्रोसेस चलेगा। चलिए तो अब आते हैं दोस्तों यहाँ पे बीपीएससी के वेबसाइट पे। तो देखिए कल इन सभी के बीच में, चूंकि यहाँ पर जो मैंने रात में बताया भी था कि आप लोग का इन सभी सब्जेक्ट का जो है रिजल्ट आ चुका है, डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट दिया जा चुका है, तो बाकी सारे रिजल्ट कब तक, तो वो आज भी अपलोड होंगे दस बजे के बाद, देखिएगा तो ये धीरे धीरे अपलोड किया जाएगा और थोड़ा वेबसाइट स्लो हो जाएगा। तो जितना भी अभी ये चीज डला हुआ है उसको डाउनलोड कर लीजिएगा अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड, ठीक है। और दूसरी चीज यहाँ पे देखिएगा कि सत्रह अक्टूबर को ही यहाँ पर एक और नोटिफिकेशन दे दिया गया था for the regarding of the Sixty ninth integrated combined preliminary exam. अब ये एग्जाम आपका 30 सितंबर को हुआ था, इसका एक ऑफिशियल आंसर की भी दिया गया था जो कि पहला प्रोविजनल आंसर की था। इसमें बहुत सारे छात्रों को आपत्ति था उस आंसर की में, तो उन छात्रों ने आपत्ति करने की मांग भी की थी, तो आपत्ति करने का मौका भी दिया गया था। तो अब इसको जो है, क्योंकि उसमें कोई फीस चार्ज आपका नहीं लगा, लेकिन अब यहाँ पे जो है दूसरी बार जब आप आपत्ति करेंगे तो यहाँ पे आपसे फीस चार्ज भी लिया जाएगा। तो ये नोटिफिकेशन है 30 सितंबर को आयोजित एकत्रित उनहत्तरवीं बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा के अंतर्गत सामान्य अध्ययन विषय के औपबंधिक उत्तर यहाँ पे 6 अक्टूबर को आयोग के वेबसाइट पर प्रदर्शित करते हुए 9 अक्टूबर से जो है 11 अक्टूबर के बीच में उम्मीदवारों को आपत्ति का आमंत्रण किया जाता है। यानी कि 6 अक्टूबर को यह रिजल्ट दिया गया था और 9 से लेकर 11 अक्टूबर के बीच में आपको बोला गया था कि आप आपत्ति दर्ज कीजिए। उक्त प्राप्त आपत्तियों की समीक्षा उपरांत, यानी कि जो आपका समीक्षा किया गया है, इस समीक्षा के बाद यहाँ पर जो है विषय से संबंधित प्रश्न श्रृंखला जो है ए, बी, सी और डी सभी प्रश्नों के द्वितीय औपबंधिक उत्तर जो कि 17 अक्टूबर से आयोग के वेबसाइट पर प्रदर्शित होंगे, यानी कि उपलब्ध रहेंगे। तो 17 अक्टूबर यानी कि कल रात को ये अपडेट दिया गया था। मैंने इसका वीडियो सोचा कि बना के कल ही दे दूं, लेकिन सोचा कि बहुत सारे लोग अभी बीपीएससी टीआरई के लिए यहाँ पे परेशान है। तो यहाँ पे जो है आज आप लोग जो है ना इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके लॉगिन करके अपना जो है आपत्ति कर सकते हैं, ठीक है। उक्त परीक्षा में सम्मिलित अपीयर जो अभी अभ्यर्थी हैं, उम्मीदवारों को सूचित किया जाता है कि वैसे उम्मीदवार जिन्होंने उक्त विषय में किसी भी प्रश्न के द्वितीय औपबंधिक उत्तर पर आपत्ति हो अगर, है ना, यानी कि जो सेकंड आपका जो प्रोविजनल आंसर की दिया गया है उसमें आपको क्या करना है, तो अपने यूजर नेम पासवर्ड से लॉगिन करना है, अपने डैशबोर्ड पे जाना है। वहां पे 18 अक्टूबर 2023 से लेकर 20 अक्टूबर 2023 तक आपत्ति जो प्रमाणिक साक्ष्य स्रोत हैं उसके साथ अब चीजें अपलोड करनी है, आप अपलोड कर सकते हैं। डैशबोर्ड के माध्यम से द्वितीय औपबंधिक उत्तर पर आपत्ति दर्ज भी आप कर सकते हैं। देखिए हमने आपको जो है बताया था कि पहले जो आंसर की में जो है क्या क्या गलतियां थी, तो उनका सुधार हो रखा है, आप लोगों को उसके रिमार्क के साथ वहां पे दिया गया है। लेकिन इस बार जब दूसरा आपका डैशबोर्ड पे आप औपबंधिक उत्तर दिया गया है, इसमें जो आपत्ति आप करेंगे तो इसके लिए आपको पांच सौ रुपये चार्ज यहाँ पे देना होगा। ईमेल तथा स्पीड पोस्ट के माध्यम से आपत्ति दर्ज नहीं किया जाएगा, यह स्वीकार नहीं किया जाएगा। द्वितीय औपबंधिक उत्तर में जिन प्रश्नों की निर्धारित तिथि तक यहाँ पे कोई आपत्ति प्राप्त नहीं हुई तो उस उत्तर को यहाँ पे सही मान लिया जाएगा और उसके बाद आपका जो है जो भविष्य में कोई भी आपत्ति करने का जो विचार आपका नहीं रखा जाएगा और इसी को सही मानते हुए ही आपका रिजल्ट यहाँ पर दिया जाएगा। तो देखिए आपको करना क्या है, बीपीएससी की वेबसाइट पे आना है, अप्लाई ऑनलाइन वाले सेक्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे जाना है इस सेक्शन पे। अब यहाँ पे देखिएगा तो कोई भी आपका जो है लिंक अभी एक्टिवेट नहीं किया गया है और ये कब से होगा, क्योंकि मैंने ये, ये जो एक छात्र का यहाँ पे ओपन करके देखा तो यहाँ पे सिर्फ प्रिंट एप्लीकेशन करने का दिया है, अभी आपत्ति करने वाला लिंक फिर से दोबारा एक्टिव नहीं किया गया है। तो यहाँ पे जो है आपत्ति आपको करना है 18 अक्टूबर से, आज से लेकर, है ना, आज से लेकर 20 अक्टूबर के बीच में। तो ये लिंक हो सकता है कि 10 बजे के बाद जो है आपका यहाँ पे अप टू डेट कर दिया जाएगा।
तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में ये जानकारी आपको हमें आप तक पहुंचानी थी, और अगर आप लोग आपत्ति करना चाहते हैं उन प्रश्नों पे जिस प्रश्नों को आपको लेकर डाउट है, तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वो कौन से प्रश्न हैं। और मैं आपको एक चीज और दिखाना चाहूंगा यहाँ से, तो ये वो प्रश्न उत्तर हैं जहां पे आप लोग चेक कर सकते हैं। ये सेकंड प्रोविजनल आंसर की दिया गया है, विथ रिमार्क आपको दिया गया है यहाँ पे, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन का देखिएगा तो यहाँ पे आंसर जो है आ, डी होगा, और वही क्वेश्चन अड़तीस नंबर पे है सेट बी में, तो यहाँ पे आंसर ए होगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिएगा तो ये क्वेश्चन नंबर 68 है, आंसर यहाँ पे बी होगा। ये क्वेश्चन नंबर 17 है, यहाँ पे आंसर नंबर सी होगा। तो ये ऑल स्टेटमेंट आर यहाँ पे करेक्ट है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे जो है इसका जो है इस सेकंड क्वेश्चन का जो है यहाँ पर रिमार्क दिया गया कि क्या उसके उत्तर होंगे, ये सारी जानकारी यहाँ से आपको दी गई है। तो ये इस तरह से आप चेक कर सकते हैं अपने उन सभी प्रश्नों को जो कि आपको लगता है कि हाँ उसमें डाउट है। और ये आपका सेकंड प्रोविजनल आंसर की दिया गया है दोस्तों। तो इस पूरे क्वेश्चन आंसर को अपने बुकलेट से मिलाइएगा कि क्या आपने उत्तर सही किया है, और आपके अनुसार वहां पे जो साक्ष्य दिए गए हैं क्या वो साक्ष्य सही है या वो गलत है। अगर गलत लगता है तो आप उसके प्रति जो है आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। अगर आपत्ति दर्ज करने में कोई समस्या आती है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा यहाँ पे। और इसके लिए देखिए आपको पाँच सौ रुपये चार्ज लगेगा। इसको ईमेल या स्पीड पोस्ट से आपत्ति मत कीजिएगा, ये जानकारी मैं आपको पहले दे दे रहा हूँ। तो इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों हमने आपको वो सारी जानकारी दी है, तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि हर एक छात्र तक ये सूचना पहुंच सके, क्योंकि आपत्ति करना है बीस तक और फीस लग रहा है पाँच सौ। जय हिंद, मिलेंगे अगले वीडियो में।